नमस्कार, आप देख रहे हैं Siyasat ka Khel. यूपी पंचायत चुनाव का बिगुल पूरी तरीके से बज गया है। आपको बता दें कि कई दिग्गज राजनीति के घर के लोग भी अब पंचायत चुनाव में उतर चुके हैं। आपको बता दें कि जौनपुर जिले से समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ दिग्गज नेता, पूर्व कैबिनेट मंत्री स्वर्गीय पारसनाथ यादव के सबसे छोटे पुत्र वेद यादव की पत्नी चुनाव मैदान में उतरी हैं। आपको बता दें कि वर्तमान में जौनपुर मल्हनी से सपा विधायक लकी यादव के भाई वेद यादव की पत्नी उर्वशी सिंह यादव इस बार जिला पंचायत का चुनाव लड़ेंगी। आपको बता दें कि वार्ड नंबर इक्यावन से वेद यादव की पत्नी चुनाव मैदान में उतरी हैं। वेद यादव लगातार क्षेत्र में जाकर जनसंपर्क कर रहे हैं और एक बार फिर समाजवादी पार्टी के दिग्गज नेता पूर्व कैबिनेट मंत्री स्वर्गीय पारसनाथ यादव के परिवार से कोई जिला पंचायत चुनाव में उतरा है, जिसके चलते वार्ड नंबर इक्यावन में अब लगातार उनके सबसे छोटे पुत्र चुनाव प्रचार कर रहे हैं। वहीं लकी यादव भी पूरी ताकत लगा दिए हैं ताकि पंचायत चुनाव में उनके करीबी ज़्यादा से ज़्यादा चुनाव में जीत सकें। आपको बता दें कि जौनपुर जिले में समाजवादी पार्टी के दिग्गज नेता स्वर्गीय पारसनाथ यादव का बड़ा दबदबा है। पारसनाथ यादव के परिवार का राजनीति में बड़ा दबदबा माना जाता है और जिला पंचायत के चुनाव में इस बार पारसनाथ यादव के सबसे छोटे पुत्र वेद यादव की पत्नी उर्वशी सिंह यादव जिला पंचायत का चुनाव लड़ रही हैं। वार्ड नंबर इक्यावन से वह चुनाव मैदान में उतरी हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।